Hello friends, BSc की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का एक बार फिर से मोस्ट welcome है। My name is ashish giri और आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे B.Sc सेकेंड ईयर Botany का थर्ड सेमेस्टर है plant physiology and biochemistry. दोस्तों, इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारी वीडियोस अपलोड कर चुका हूं जो कि आपकी एग्जामिनेशन पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको एक अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगा B.Sc second year plant physiology and biochemistry के नाम से। दोस्तों, इस सेमेस्टर से रिसेंटली हमने एक वीडियो अपलोड किया था Glycolysis, जो कि सेल्यूलर रेस्पिरेशन का फर्स्ट पाथवे होता है। Glycolysis को हम EMP pathway के नाम से भी जानते हैं। इसके सभी स्टेप्स को हमने डिटेल में स्टडी किया था। तो अगर एग्जाम पेपर में Glycolysis या EMP pathway को लॉन्ग क्वेश्चन में पूछता है तो आप इस वीडियो से कवर कर सकते हैं। आज के इस वीडियो के अंदर हम हम डिस्कस करेंगे TCA cycle के बारे में, ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल। इसको दोस्तों हम Kreb's Cycle के नाम से भी जानते हैं या Citric acid cycle के नाम से भी जानते हैं। ये भी एग्जाम पेपर में लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाता है, तो इसको अब भी हम डिटेल में स्टडी करेंगे। और ध्यान रखना है, TCA cycle को समझने के साथ साथ आप इसका notes भी बनाएंगे। और अगर अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम चैनल जो कि Bio Book tag के नाम से बना हुआ है, अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर आपको notes या बीएससी से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन होती है मैं वहीं पर आपको प्रोवाइड करता हूँ। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हेडिंग डाल लीजिए TCA cycle. इसे हम Kreb's Cycle के नाम से भी जानते हैं, इसे हम Citric acid cycle के नाम से भी जानते हैं। तो अगर एग्जामिनेशन पेपर में आपसे पूछा जाए what is citric acid cycle, what is TCA cycle, what is Krebs cycle, इन तीनों में से किसी भी नाम से लॉन्ग क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो आपको वही एक्सप्लेन करना होगा जो कि आप इस वीडियो के अंदर नोट डाउन करने वाले हैं। तो हेडिंग डाल लीजिए TCA cycle और सबसे पहले आप हेडिंग लगाएंगे इंट्रोडक्शन, जिसमें हमें सबसे पहले TCA cycle का इंट्रोडक्शन देना होगा। दोस्तों, TCA cycle सेल्यूलर रेस्पिरेशन का सेकंड पाथवे होता है। फर्स्ट पाथवे के अंदर हमने डिस्कस किया था Glycolysis. अगर आपने Glycolysis का वीडियो नहीं देखा है तो आप सबसे पहले उस वीडियो को भी देख लीजिए, क्योंकि Glycolysis के बाद आप TCA cycle पढ़ेंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि Glycolysis फर्स्ट पाथवे है जिसको हमने डिटेल में स्टडी किया है। और ये दोनों क्वेश्चन Glycolysis पर भी लॉन्ग क्वेश्चन आप एग्जाम पेपर में हर बार रिपीट होता रहता है और TCA cycle से भी रिलेटेड क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसको नोट डाउन करेंगे। TCA cycle के इंट्रोडक्शन में आपको क्या बताना होगा कि TCA cycle को और भी किन किन नामों से जाना जाता है या किस साइंटिस्ट ने इसको डिस्कवर किया था, कहां पर डिस्कवर किया था और TCA cycle में बेसिकली होता क्या है। चलिए स्टार्ट करते हैं। An English biochemist sir Hans Krebs, H A Krebs, जिन्होंने 1937 में इसको निमेटोड्स के अंदर डिस्कवर किया था, इस साइकिल को ऑब्जर्व किया था उन्होंने निमेटोड्स के अंदर। एंड आफ्टर his name, इन्हीं के नाम पर इस साइकिल को हम Kreb's Cycle के नाम से भी जानते हैं। He was award Nobel prize for the this discovery, और इस डिस्कवरी के लिए, इस खोज के लिए इन्हें नोबेल प्राइज से अवार्ड किया गया था।
All the reaction of Krebs cycle take place inside the mitochondria. Krebs cycle की सभी की सभी जो रिएक्शंस हैं वो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होती है, और माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी कहाँ पर, मैट्रिक्स के अंदर। And through this pyruvic acid fatty acids, fats and amino acids are oxidized into CO2 and water. Thus Krebs cycle represent the common pathway for the metabolism of carbohydrate, fats and proteins. दोस्तों जनरली मैंने आपको पिछली वीडियो के अंदर भी बताया था, चाहे आप कार्बोहाइड्रेट्स ले लीजिए वो ग्लूकोज से पायरुविक एसिड में चेंज होगा और पायरुविक एसिड से एसिटाइल कोएंजाइम में चेंज होगा। अगर आप फैट्स लेंगे तो उसका बीटा ऑक्सीडेशन से वो एसिटाइल कोएंजाइम में चेंज हो जाएगा। अगर आप प्रोटीन्स लेते हैं तो डी एमिनेशन के द्वारा वो भी एसिटाइल कोएंजाइम में चेंज हो जाएगा। यानी कि सभी जो भी आप फूड खा रहे हैं, जो भी आप खाना खा रहे हैं, उसका जो मेटाबॉलिज्म है, मेटाबॉलिज्म भी दो प्रकार का है, एक एनाबॉलिज्म एक कैटाबॉलिज्म। तो उसका जो कैटाबॉलिज्म होता है वो कहाँ पर होगा, वो जाकर के एक कॉमन चीज़ में ब्रेकडाउन होता है जिसका नाम है acetyl coenzyme A, derived from the carbohydrate, fats and protein into ATP. और इनका मेन पर्पस क्या होता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल आप बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं कि हम जो खाना खाते हैं उससे हमें क्या मिलता है, एनर्जी मिलती है। तो वो एनर्जी एटीपी के फॉर्म में, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट के फॉर्म में हमारी बॉडी के अंदर स्टोर रहती है, ठीक। तो TCA cycle और tricarboxylic acid cycle is also known as Krebs cycle और Citric acid cycle, ठीक। It is second stage of cellular respiration that occur in the matrix of mitochondria. Number third point, all the enzymes involve in TCA cycle are soluble. ये एमसीक्यूज के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन पेपर में किसी भी तरीके से क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं। तो TCA cycle के अंदर जो एंजाइम्स इन्वॉल्व होते हैं वो सभी के सभी सॉल्यूबल होते हैं। और एक पॉइंट और, ये जो TCA cycle है ये एक एम्फीबॉलिक पाथवे है। एम्फीबॉलिक का मतलब एम्फी मीन्स दो, एम्फी अगर वर्ड स्प्लिट करें, जैसे कि हमने देखा था एम्फीबिया, तो उसमें मैंने आपको बताया दो तरह के हैबिटेट को शो करते हैं, यानी कि एम्फी मीन्स बोथ। तो यानी कि ये जो मेटाबॉलिज्म होता है दो प्रकार का होता है, एक एनाबॉलिज्म एक कैटाबॉलिज्म। तो ये TCA cycle के अंदर दोनों तरह की चीज़ें ऑब्जर्व की गई। ये मेटाबॉलिज्म के अंदर कैटाबॉलिज्म को भी शो करता है और एनाबॉलिज्म को भी शो करता है, क्योंकि TCA cycle के अंदर जो स्टेप्स के अंदर जो इंटरमीडिएट्स बनते हैं वो दूसरे मेटाबॉलिक प्रोडक्ट को बनाने में यूज होते हैं। तो हम कह सकते हैं कि ये एनाबॉलिज्म भी शो कर रहा है और कैटाबॉलिज्म भी। अब एक और पॉइंट आपको मैं बता देता हूं, फिर हम स्टार्ट करेंगे TCA cycle की पूरी जो आउटलाइन है उसको शो करके अच्छे से समझेंगे डिटेल में, ठीक है। देखिए दोस्तों, Glycolysis के रिएक्शन में क्या था, सेलुलर रेस्पिरेशन के जो फर्स्ट पाथवे है जिसे हम Glycolysis के नाम से जानते हैं, उसमें होता क्या है, ये जो ग्लूकोज होता है, क्योंकि हर बार हम ग्लूकोज के ही कंसीडर करके चलेंगे, ठीक है, एग्जाम पेपर में या बुक्स में आप देखेंगे या नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से हम ग्लूकोज को ही कंसीडर करके चलते हैं। तो ग्लूकोज एक सिक्स कार्बन वाला कंपाउंड होता है जब ये जो है ब्रेकडाउन होता है पायरुविक एसिड में, अच्छा जहां पर भी ब्रेकडाउन होगा किसी भी मॉलिक्यूल का तो हम बोलते हैं यहाँ पर कैटाबॉलिज्म हो रहा है। तो ग्लूकोज सिक्स कार्बन वाला कंपाउंड ब्रेकडाउन हो जाता है थ्री कार्बन वाले कंपाउंड जिसका नाम है पायरुविक एसिड। तो कमाल की बात यहाँ पर यह है कि यहाँ पर दो मॉलिक्यूल्स बनते हैं, जिससे कि हमें पता चल गया है कि ग्लूकोज की जो पूरी रिएक्शन है बैलेंस हो जाती है, यानी ये जो छः कार्बन है ये जो है पायरुविक एसिड के दो मॉलिक्यूल में टूट जाते हैं, यानी कि यहाँ पर तीन तीन कार्बन वाले दो पायरुविक एसिड हमें प्राप्त हो गए। करेक्ट। इस रिएक्शन को हम क्या कहते हैं? Glycolysis. अब इस Glycolysis के अंदर क्या हुआ था ये सब मैं पिछली वीडियो के अंदर डिस्कस कर चुका हूं। अब ये जो पायरुविक एसिड है, इसके बाद मैंने आपको क्या बताया था, मैंने कहा था कि Glycolysis के बाद TCA cycle आती है, लेकिन दोस्तों TCA cycle डायरेक्टली, ये जो पायरुविक एसिड है ये डायरेक्टली TCA cycle में इंक्लूड नहीं होता, डायरेक्टली पार्टिसिपेट नहीं होता। तो पायरुविक एसिड को सबसे पहले कन्वर्ट होना होगा एसिटाइल कोएंजाइम ए में, ठीक है, जो कि एक टू कार्बन वाला कंपाउंड है। अब आपका क्वेश्चन होगा ये जो तीन कार्बन वाला कंपाउंड है ये दो कार्बन वाले कंपाउंड में कैसे चेंज हो गया और एक कार्बन गया कहाँ? तो पायरुविक एसिड को जब आप एसिटाइल कोएंजाइम ए में चेंज करेंगे तो दो तरह की रिएक्शन होगी। पहला होगा डीकार्बोक्सिलेशन। डीकार्बोक्सिलेशन का मतलब कार्बोक्सिलिक ग्रुप का निकलना। पिछली वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया था डी मीन्स निकलना, जैसे मैं कहता हूं डिहाइड्रेशन, that means hydration का मतलब वाटर, यानी वाटर के मॉलिक्यूल निकल रहा है तो हम कहेंगे वहां पर डिहाइड्रेशन। डीकार्बोक्सिलेशन का मतलब कार्बोक्सिलिक ग्रुप का निकलना, तो कार्बोक्सिलिक ग्रुप जो है CO2 के फॉर्म में यहाँ पर निकल जाता है। तो तीन कार्बन वाला जो कंपाउंड है उसमें एक कार्बन CO2 के जरिए बाहर निकल गया, तो इसका मतलब बचा क्या, दो कार्बन वाला कंपाउंड जिसका नाम है एसिटाइल कोएंजाइम ए। इसमें कोएंजाइम ए पार्टिसिपेट करता है। साथ में एक रिएक्शन और होती है डीकार्बोक्सिलेशन के द्वारा, दूसरी जो रिएक्शन होती है वो होती है डीहाइड्रोजिनेशन। डीहाइड्रोजिनेशन का क्या मतलब हुआ, मैंने कहा डी का मतलब निकलना, तो हाइड्रोजन का निकलना। तो हाइड्रोजन जब निकल रहा है यानी डीहाइड्रोजनेशन रिएक्शन में जो हाइड्रोजन निकल रहा है वो किसके द्वारा एक्सेप्ट किया जाएगा, वो एक्सेप्ट किया जाता है NAD plus के द्वारा। ये NAD plus accept करके हाइड्रोजन को बना लेता है NADH H plus। अब चूंकि दो पायरुविक एसिड के मॉलिक्यूल है तो दो जो हाइड्रोजन निकलेंगे वो भी दो के दो ही निकलेंगे, तो इसके लिए हमें दो मॉलिक्यूल लेने पड़ेंगे NAD plus के, और हमें NADH plus के भी दो मॉलिक्यूल प्राप्त होंगे। ठीक है, इस चीज़ का भी विशेष रूप से ध्यान रखना है क्योंकि एग्जाम पेपर जो कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन पेपर होता है उस जो एमसीक्यूज में पूछे जाते हैं वो आपको कहीं से भी, हालांकि आप लोग भले ही इस Glycolysis को अलग पढ़ते हैं, TCA cycle को अलग पढ़ते हैं, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चैन को अलग पढ़ते हैं, लेकिन ये सारी की सारी रिएक्शंस आपस में इंटरलिंक हैं, इनका आपस में इंटरकनेक्शन है। अब देखिए क्या होगा आगे, अब आप देख रहे हैं ये पायरुवेट डीहाइड्रोजनेज कॉम्प्लेक्स लिखा हुआ है। यहाँ पर ये सब क्या है, एंजाइम्स हैं, को एंजाइम्स हैं, ठीक है। ये जो पायरुविक एसिड है, इस ये चेंज होता है एसिटाइल कोएंजाइम में। इसमें काफ़ी सारे एंजाइम्स और को एंजाइम्स हेल्प करते हैं इस कन्वर्जन में, जिसे हम डिनोट कर देते हैं पायरुवेट डीहाइड्रोजनेज कॉम्प्लेक्स। वो एंजाइम्स कौन-कौन से हो सकते हैं, उनका नाम मैं आपको बताना चाहूँगा। उसमें से कई सारे एंजाइम्स हैं, कई सारे को एंजाइम्स हैं। जैसे for example pyruvic acid decarboxylase, ये एक एंजाइम है। जैसे for example dihydroxy lipoyl trans acetylase, ये क्या है, ये भी एक एंजाइम है। और बाकी जो को एंजाइम, मतलब दो तीन प्रकार के एंजाइम्स होते हैं और दो तीन प्रकार के को एंजाइम्स होते हैं। को एंजाइम्स का एग्जांपल जैसे फॉर एग्जांपल टीपीपी यानी थाइमिन पायरोफॉस्फेट, या फिर लिपोइक एसिड, या फिर को एंजाइम ए, या फिर एनएडी। मतलब को एंजाइम प्लस एंजाइम ये दोनों सब मिल करके बनाते हैं पायरुवेट डीहाइड्रोजनेस कॉम्प्लेक्स। तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, आपको नाम नहीं याद रखना, आपको डायरेक्टली बस लिख देना है पायरुवेट डीहाइड्रोजनेस कॉम्प्लेक्स, जो कि ये सभी के सभी कन्वर्ट करते हैं पायरुविक एसिड को एसिटाइल कोएंजाइम ए में। इस क्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड निकला और ध्यान रखना दो मॉलिक्यूल्स हमको मिलते हैं N A D H plus के। और ये हम मैं क्यों बता रहा हूँ, ताकि आप इसको याद रखें, क्योंकि जब हम एनर्जी का प्रोडक्शन काउंट करेंगे कि कितने एटीपी बने, तो ये सारा एटीपी काउंट होगा। Glycolysis के साथ साथ TCA cycle के साथ साथ ये एटीपी भी काउंट होगा। इससे लास्ट में आपको क्या पता चलता है कि ग्लूकोज के एक मॉलिक्यूल को जब आप ब्रेक डाउन करते हैं, कंप्लीट ऑक्सीडेशन जब आप उसका करते हैं, तब बनता है 38 एटीपी का मॉलिक्यूल। कई बार ऐसा भी होता है 36 भी बनता है, उसका एक अलग से रीज़न है, क्योंकि दो एटीपी का मॉलिक्यूल खर्च हो जाता है एक जगह। वो एक अलग कंडीशन है जिसको यहाँ पर हम डिस्कस नहीं करेंगे, यहाँ पर आपको कॉमनली समझना है। एक चीज़ और आप नोट डाउन करेंगे, Glycolysis पायरुविक एसिड बना, पायरुविक एसिड से एसिटाइल कोएंजाइम बना, ये एसिटाइल कोएंजाइम एंटर करता है TCA cycle के अंदर। तो एक चीज़ आप नोट डाउन कर रहे होंगे कि एसिटाइल कोएंजाइम एक कनेक्टिव लिंक की तरह वर्क कर रहा है। किसके बीच? Between glycolysis and TCA cycle. इन दोनों के बीच जो कनेक्टिव लिंक है उसका नाम है एसिटाइल कोएंजाइम ए। ठीक है, एसिटाइल ग्रुप प्लस कोएंजाइम ये यहाँ पर इसको मिल जाता है, ये बना लेता है एसिटाइल कोएंजाइम ए, जो कि एक दो कार्बन वाला कंपाउंड है। अभी आप इसको फटाफट नोट करें, अब मैं आपको पूरा साइकिल दिखाता हूँ, पूरे आउटलाइन दिखा देता हूँ, इसको नोट करें आप फटाफट। तो चलिए फ्रेंड्स, Kreb's Cycle के आउटलाइन को स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। यहाँ पर ये जो आप देख रहे हैं ऑर्गेनिक स्ट्रक्चर, इसको आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आप Kreb's Cycle के अंदर जितने भी इंटरमीडिएट्स हैं, जितने भी एंजाइम्स हैं और कहाँ पर कि कौन सी रिएक्शंस हो रही हैं, उन रिएक्शंस में पार्टिसिपेट करने वाले एंजाइम्स और कहाँ पर वाटर का मॉलिक्यूल निकल रहा है, कहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड का मॉलिक्यूल निकल रहा है, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना होगा। स्टेप बाय स्टेप इसको हम समझने वाले हैं। लेकिन उससे पहले एक बार फिर से इसको समराइज़ कर लेते हैं कि आखिर Glycolysis से लेकर TCA cycle में होता क्या है, तभी हमें अच्छे से समझ आ जाएगा।
Glycolysis में क्या था कि ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल जो कि तीन कार्बन वाला कंपाउंड होता है, सॉरी सिक्स कार्बन वाला कंपाउंड होता है, वो कन्वर्ट हो जाता है पायरुविक एसिड के दो मॉलिक्यूल्स में, जो कि ये थ्री कार्बन कंपाउंड है। ठीक, ये हमने Glycolysis में देखा था। अब ये जो पायरुविक एसिड है ये कन्वर्ट हो जाता है एसिटाइल को एंजाइम में, इसे हम लिंक रिएक्शन भी बोलते हैं। इसमें क्या होता है बेसिकली, पायरुविक एसिड का जो मॉलिक्यूल है, ये जो पायरुविक एसिड जो कि थ्री कार्बन वाला कंपाउंड होता है, ये कन्वर्ट हो जाता है two carbon compound acetyl coenzyme, और इसमें कई सारे एंजाइम्स को एंजाइम्स पार्टिसिपेट करते हैं इस कन्वर्जन में, जिन्हें हम बोलते हैं पायरुवेट डीहाइड्रोजनेस कॉम्प्लेक्स। ये मैंने अभी अभी जस्ट डिस्कस किया था। उसके बाद इस प्रोसेस में क्या होता है कि ये डीहाइड्रोजनेशन का प्रोसेस है, यानी कि इसमें हाइड्रोजन रिमूव होगा, तो उस हाइड्रोजन को रिमूव रिमूव हुए हाइड्रोजन को कोई ना कोई तो एक्सेप्ट करेगा, तो उसको एक्सेप्ट करता है N A D plus. N A D plus hydrogen को एक्सेप्ट करके N A D H H plus बनाता है। तो यहाँ पर हमें दो मॉलिक्यूल्स की रिक्वायर्ड होगी एन ए डी प्लस की, क्योंकि अगर दो पायरुविक एसिड है तो हाइड्रोजन भी उतने ही रिमूव होंगे, तो उतने रिमूव हुए हाइड्रोजन को भी एक्सेप्ट करना होगा, तो हमें एन ए डी प्लस के दो मॉलिक्यूल्स लेने पड़ेंगे, वो हाइड्रोजन को एक्सेप्ट करके N A D H H plus के दो मॉलिक्यूल्स बनाएंगे। तो इस चीज़ का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है कि N A D H plus के दो मॉलिक्यूल्स बनते हैं, ताकि हम जब एटीपी का प्रोडक्शन देखेंगे तो वहाँ पर ये चीज़ें हमें दोबारा से काउंट होंगी, ताकि हम अच्छे से समझ पाएँ पूरा नेट कितना एटीपी बनता है एक ग्लूकोज के कंप्लीट ऑक्सीडेशन से, अब हमें पता चलेगा। ठीक है, तो बेसिकली हमने लास्ट में हमने ये बताया था कि एसिटाइल को एंजाइम एंटर करता है TCA cycle में, करेक्ट। अब ये जो एसिटाइल को एंजाइम है, इससे को ये जो को एंजाइम है ये रिलीज हो जाता है, क्योंकि ये सबसे पहले क्या करेगा, ये कंडेंस करेगा ऑक्सैलो एसिटिक एसिड जो कि एक फोर कार्बन कंपाउंड है। चूंकि देखिए दोस्तों, ये जो सिट्रिक एसिड है ये एक सिक्स कार्बन कंपाउंड है, लेकिन एसिटाइल को एंजाइम के पास सिर्फ दो कार्बन होते हैं, तो इसको चार कार्बन की और ज़रूरत होती है। तो ये जो ऑक्सैलो एसिटिक एसिड होता है और एसिटाइल को एंजाइम, ये दोनों आपस में कंडेंस हो जाते हैं, जिस इस रिएक्शंस को हम बोलते हैं क्लेजन कंडेंसेशन। क्या बोलते हैं? क्लेजन कंडेंसेशन। इसमें एक वाटर का मॉलिक्यूल एंटर करता है, ठीक है, और जो एंजाइम इसमें पार्टिसिपेट करता है उसे हम बोलते हैं सिट्रेट सिंथेटेज। अब इनके कंडेंसेशन से बनता है सिट्रिक एसिड। तो फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड जो बनता है वो सिट्रिक एसिड होता है, और इस सिट्रिक एसिड में तीन कार्बोक्सिलिक ग्रुप आपको दिखाई देंगे। वो जो आप देख रहे हैं ना, ये जो स्ट्रक्चर नंबर फर्स्ट स्ट्रक्चर, वो सिट्रिक एसिड का फॉर्मूला है और इसकी ऑर्गेनिक फॉर्मूला या ऑर्गेनिक स्ट्रक्चर है, जिसको हम बहुत अच्छे से बीएससी सेकेंड ईयर के अंदर डिस्कस किया है, क्योंकि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बीएससी सेकेंड ईयर में सिट्रिक एसिड से रिलेटेड बहुत सारे कन्वर्जन्स, what happens, ये सब पूछे जाते हैं कि ग्लिसरॉल से रिएक्शन करके क्या बनाएगा, ग्लिसरॉल को सिट्रिक एसिड में कैसे कन्वर्ट करोगे, या फिर ग्लिसरॉल से सिट्रिक एसिड कैसे बनाओगे, सिट्रिक एसिड से ग्लिसरॉल कैसे बनाओगे, इस तरह की कन्वर्जन बहुत सारे पूछे जाते हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में। तो वो सब सिट्रिक एसिड को हमने डिटेल में स्टडी कर लिया था। तो यहाँ पर जितने भी स्टूडेंट हैं वो समझ गए होंगे ये फॉर्मूला सिट्रिक एसिड का है जिसमें तीन कार्बोक्सिलिक ग्रुप हैं और इसीलिए TCA cycle को हम ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये सिक्स कार्बन कंपाउंड बन गया। कैसे पता चला कि भाई दो कार्बन कंपाउंड सिक्स कार्बन कंपाउंड में कैसे चेंज हो गया? क्योंकि चार कार्बन ये जो है ऑक्सैलो एसिटिक एसिड से भी मिलते हैं। यहाँ तक हम आ चुके हैं। अब ये जो सिट्रिक एसिड है ये एक इंटरमीडिएट कंपाउंड बनाता है एकोनिटेज एंजाइम की प्रेजेंटेशन में, और इसमें वाटर का एक मॉलिक्यूल रिलीज होता है, करेक्ट। और इसमें स्टिमुलेट करने के लिए, इस रिएक्शन को स्टिमुलेट करने के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है एफ ई टू प्लस की, ठीक है। ये क्या करते हैं, स्टिमुलेट करते हैं। अगर आप एक ऐसे स्टूडेंट हैं जो C S I R NET life science की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको बेसिकली फोकस करना होगा regulation of T C A cycle. कौन कौन से ऐसे इनहिबिटर्स हैं, कौन कौन से ऐसे स्टिमुलेटर्स हैं जो इस किसी पर्टिकुलर रिएक्शंस को इनहिबिट कर रहे हैं और पर्टिकुलर रिएक्शन को स्टिमुलेट कर रहे हैं। तो क्योंकि एग्जाम पेपर में क्वेश्चंस वहीं से उसी रेगुलेशन से रिलेटेड ही पूछे जाते हैं। ज़्यादातर जो क्वेश्चंस आते हैं सेक्शन सी में या सेक्शन बी में, वो स्टिमुलेटन या स्टिमुलेशन या फिर इनहिबिटर से रिलेटेड ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, करेक्ट। तो हर रिएक्शंस को इनहिबिट करने के लिए कोई ना कोई पर्टिकुलर एंजाइम या को एंजाइम होता है, तो उसको आपको ध्यान रखना है, या आयंस होते हैं, करेक्ट। तो यहाँ पर देखिए ये जो एफ ई टू प्लस है ये ये स्टिम्यू-, स्टिमुलेट करता है, यानी कि उत्साहित, किसी चीज़ को प्रेरित करना, रिएक्शन को प्रेरित करना या स्टिमुलेट करना। तो वाटर का एक मॉलिक्यूल निकलता है। अगर आप रिएक्शंस के जरिए आप समझना चाहते हैं तो सिट्रिक एसिड में से ये देखिए वाटर का हमने मॉलिक्यूल निकाल दिया है, ओ एच वहाँ से निकला, एच यहाँ से निकला। तो अभी आपको जो दूसरी स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है यहाँ पर, क्योंकि जैसे ही वहाँ से ओ एच निकलेगा तो उसका एक जो इलेक्ट्रॉन है वो कार्बन का एक वैलेंसी फ्री हो जाएगी, और इस कार्बन नीचे वाले जो कार्बन है उसकी भी एक वैलेंसी फ्री हो जाएगी। इससे इन दोनों के बीच डबल बॉन्ड फॉर्म हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, ठीक है। वाटर का मॉलिक्यूल निकल गया, डबल बॉन्ड फॉर्म हो गया। तो अब ये कन्वर्ट हो गया सिस एकोनिटिक एसिड। तो ये जो आप फॉर्मूला देख रहे हैं ये है सिस एकोनिटिक एसिड का फॉर्मूला। छः कार्बन, छः, छः कार्बन, छः कार्बन रहते हैं, क्योंकि बेसिकली इसमें डीकार्बोक्सिलेशन का कोई भी प्रोसेस नहीं होता, डीहाइड्रोजनेशन नहीं होता। तो इसमें बेसिकली हुआ क्या, इसमें मेन चीज़ जो हुई है वो जो सिक्स कार्बन अपना बना ही रहता है, मतलब यहाँ पर किसी भी तरह का कोई कार्बन लॉस नहीं होता। तो इसलिए छः कार्बन कंपाउंड सिट्रिक एसिड भी है और सिस एकोनिटिक एसिड भी सिक्स कार्बन कंपाउंड होता है। अब उसके बाद वाटर का मॉलिक्यूल फिर दोबारा से एंटर करता है, ठीक है, और एकोनिटेज एंजाइम की प्रेजेंटेशन में, और बनाता है आइसोसिट्रिक एसिड। ये भी सिक्स कार्बन कंपाउंड है। कई बार ऐसा होता है कई सारी बुक्स के अंदर डायरेक्टली सिट्रिक एसिड से आइसोसिट्रिक एसिड पर हम पहुंच जाते हैं। आप भी ऐसा कर सकते हैं, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि आप इस intermediate compound cis aconitic acid को लिखें, क्योंकि ये जो है इसमें किसी भी प्रकार का कोई डीकार्बोक्सिलेशन, डिहाइड्रेशन वगैरह ये सब जो है ज़्यादा कुछ होता नहीं, मतलब ज़्यादा चेंज नहीं होता, इसलिए डायरेक्टली सिट्रिक एसिड को हम आइसोसिट्रिक एसिड में भी डायरेक्टली लिख लेते हैं। तो जैसे ही वाटर का मॉलिक्यूल ऐड हो जाएगा, ये जो आप फॉर्मूला देख रहे हैं नीचे की तरफ, ये है आइसोसिट्रिक एसिड, ठीक है, ये आइसोसिट्रिक एसिड का फॉर्मूला है जिसमें वाटर का मॉलिक्यूल, अब जो OH ग्रुप जो वहाँ पर सेकंड कार्बन पर था, अब वो थर्ड कार्बन पर पहुँच जाता है, यहाँ पर वो भी आप ऑब्जर्व कर रहे होंगे। अब देखिए क्या होगा इस रिएक्शन में, काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट एक फिनोमिनन है जिसको आपको याद रखना होगा। हालांकि ये जो एंजाइम यहाँ पर एकोनिटेज है, अब ये जो आइसोसिट्रिक एसिड है ये कन्वर्ट होता है अल्फा कीटो ग्लूटेरिक एसिड में, जिसमें जो एंजाइम पार्टिसिपेट करता है उसका नाम है आइसोसिट्रिक डीहाइड्रोजिनेस। तो डीहाइड्रोजिनेस का मतलब क्या हो गया कि ये हाइड्रोजन को रिमूव करेगा, मतलब यहाँ पर हाइड्रोजन रिमूव होने वाला है, क्योंकि डीहाइड्रोजिनेस मतलब हाइड्रोजन का निकलना। हाइड्रोजन निकलेगा तो एक्सेप्ट कौन करेगा, N A D plus. N A D A plus जो होता है वो हाइड्रोजन को एक्सेप्ट करके चेंज हो जाता है N A D H H plus में, करेक्ट। तो इस रिएक्शन में कार्बन डाइऑक्साइड का एक मॉलिक्यूल भी निकलता है। तो ये जो छः कार्बन वाला कंपाउंड है, क्योंकि कार्बन एक कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड को निकलने में बाहर चला गया, तो अब जो अल्फा कीटो ग्लूटरेट ग्लूटेरिक एसिड बना है ये फाइव कार्बन वाला कंपाउंड होता है, क्योंकि एक कार्बन लॉस हो गया कार्बन डाइऑक्साइड में। तो अब यहाँ पर ये जो रिएक्शन आप देख रहे हैं, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं, इसमें कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ से निकल जाता है। तो ये अब ये जो स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रही है ये है अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड का फॉर्मूला, ठीक है। इसमें आपको कार्बन डाइऑक्साइड जो है कार्बोक्सिलिक ग्रुप एक यहाँ पर रिलीज दिखाई देगा, ठीक है। तीन कार्बोक्सिलिक ग्रुप में से आपको सिर्फ और सिर्फ दो कार्बोक्सिलिक ग्रुप आपको यहाँ पर दिखाई देंगे, एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप जो है निकल जाता है कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में, करेक्ट। तो इतना जब जरूरी है ताकि आप समझ पाएँ कि इस तरह की रिएक्शंस होती हैं, ठीक है। बाकी आप जो ये जो देख रहे हैं ये तो डायरेक्टली हमने बस कंपाउंड का नाम लिख करके हमें मेन मेन जो फिनोमिनन है वही दिखाया जाता है बीएससी और ट्वेल्थ क्लास के अंदर। बाकी अगर आप एमएससी की को स्टडी करेंगे तो ये सब के सब आप पढ़ते रहे, पूरी स्ट्रक्चर फॉर्मूले के साथ एक एक रिएक्शंस को अच्छे से ऑब्जर्व करते हैं। तो फाइव कार्बन कंपाउंड बनता है अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड, ठीक। किसकी प्रेजेंटेशन में एंजाइम का नाम आपको ध्यान रखना है आइसोसिट्रिक डिहाइड्रोजिनेस, और कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है। जस्ट अल्फा कीटोग्लूट्रिक एसिड जो होता है ये आगे चलकर चेंज हो जाता है सक्सिनाइल को एंजाइम ए में। अब ये फोर कार्बन कंपाउंड है, यानी कि फिर दोबारा से डीकार्बोक्सिलेशन होने वाला है, यानी वाटर का एक और मॉलिक्यूल निकल जाएगा, सॉरी इस कार्बन डाइऑक्साइड का एक और मॉलिक्यूल जो है निकल जाएगा। तो पांच कार्बन वाला जो कंपाउंड है अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड, ये कन्वर्ट हो जाता है four carbon compound succinyl coenzyme A. तो इसमें को एंजाइम ए एंटर करता है, एक चीज़ तो ये आप, आपको नोट करना होगा। दूसरा जिसमें जो एंजाइम पार्टिसिपेट करता है उस एंजाइम का नाम है अल्फा कीटोग्लूट्रेट डीहाइड्रोजिनेस। अब फिर दोबारा से डीहाइड्रोजिनेस आ गया, यानी कि हाइड्रोजन रिमूव होने वाला है इस रिएक्शन के अंदर, और जो हाइड्रोजन रिमूव होगा वो किसके द्वारा एक्सेप्ट किया जाएगा, N A D A plus के, N A D plus. ये N A D plus hydrogen को एक्सेप्ट करके बनाता है N A D H H plus में कन्वर्ट हो जाता है। तो हमने देखा अभी तक दो N A D H H plus बन गए हैं। ये हमें मदद करेगा एटीपी के, एटीपी जब हम कैलकुलेट करेंगे कि कितनी एटीपी बनी, क्योंकि एन ए डी एच जो होता है ये तीन एटीपी बनाता है, एक मॉलिक्यूल इसका तीन एटीपी बनाता है। ये हम बीएससी के अंदर पढ़ते हैं, लेकिन अगर आप हायर बुक्स पढ़ेंगे तो वहाँ पर पता चलेगा आपको 2.5 यानी ढाई एटीपी बनते हैं। तो वो कैसे बनेगा वो हम आगे देखेंगे, फिलहाल हम आगे चलते हैं। अब ये जो सक्सीनाइल फोर कार्बन कंपाउंड जो कि है सक्सीनाइल कोएंजाइम ए, अब इसमें क्या होगा, ये जो कोएंजाइम एंटर करता है ये बाहर निकल जाता है। अब यहाँ पर एक ये जो रिएक्शन है काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। हालांकि जो TCA cycle का मेन काम है वो ख़त्म हो चुका है, क्योंकि इसका मेन काम होता है प्रोडक्शन करना, कार्बन डाइऑक्साइड निकाल और वाटर का मॉलिक्यूल बनाना, ठीक है, और कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करना। तो दो जगह आपको कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हो चुके हैं। ये जो आप हमने दो कार्बन कंपाउंड लिया था एसिटाइल कोएंजाइम, ये यूज़ हो चुका है, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पर एक, एक मॉलिक्यूल इधर निकला, एक मॉलिक्यूल यहाँ निकला, तो यहाँ से यहाँ तक के TCA cycle का काम कंप्लीट हो गया। लेकिन अभी हमें ये क्योंकि एक साइकिल है, साइकिल का मतलब जहाँ पर आप आते हैं वहीं पर आपको दोबारा से घूम फिर कर आप वहीं पर आ जाते हैं जिस स्टेज पर आप थे, तो इसी को हम साइकिल कहते हैं। तो यहाँ पर फिर दोबारा से हमें फोर कार्बन कंपाउंड बनाना होगा ताकि ये फिर दोबारा से इसी तरह की रिएक्शंस, इसी तरह की साइकिल्स चलती रहे, ठीक है। तो दोस्तों ये जो सक्सीनाइल कोएंजाइम ए जो कि फोर कार्बन कंपाउंड है, अब ये चेंज होता है सक्सीनिक एसिड में, जिसमें जो एंजाइम हेल्प करता है उसका नाम है सक्सीनेट थायोकाइनेज, करेक्ट। अब ये जो यहाँ पर एक रिएक्शन और होता है जिसे हम बोलते हैं सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोरिलेशन। फॉस्फोरिलेशन मैंने आपको ग्लाइको Glycolysis के साइकिल में हमने, मैंने जब Glycolysis को हमने स्टडी किया था, हालांकि ध्यान रखना Glycolysis कोई साइकिल नहीं है, क्योंकि वहाँ पर कोई ऐसा दोबारा से हम उसी स्टेज पर नहीं आते। टीसीए जरूर साइकिल, लेकिन Glycolysis साइकिल नहीं है, ठीक है। तो Glycolysis में हमने क्या ऑब्जर्व किया था, फॉस्फोरिलेशन मैंने आपको बताया था, जिसमें फॉस्फेट ग्रुप के एडिशन को ही हम फॉस्फोरिलेशन कहते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, जो एडीपी है वो एटीपी में कन्वर्ट होता है और इसमें हम इनऑर्गेनिक फॉस्फेट का यूज़ करते हैं, जो कि फॉस्फेट ग्रुप एडीपी को देता है और वो कन्वर्ट हो जाता है एटीपी में, करेक्ट। अब एक चीज़ और नोट करना है, जैसे दोस्तों ये एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, ये जो रिएक्शन है एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, तो इसमें एनर्जी रिलीज होती है जो कि एटीपी के रूप में स्टोर हो जाती है। यही मौका होता है कि इनऑर्गेनिक फॉस्फेट डोनेट कर दिया जाए। इनऑर्गेनिक फॉस्फेट जो होता है वो अपना फॉस्फेट ग्रुप एडीपी को, जो कि एडिनोसिन डाइफॉस्फेट है, उसको डोनेट कर देगा और ये कन्वर्ट हो जाएगा एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट में। सो आई होप आपको यहां तक समझ में आ गया हो। इसे हम बोलते हैं सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोरिलेशन।
अब यहाँ पर हम बनाते हैं फोर कार्बन कंपाउंड जो कि है सक्सीनिक एसिड। बीएससी के अंदर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर सक्सीनिक एसिड कई तरह की एसिड्स हैं जिसको मैं कवर कर चुका हूं। अगर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री आपको कवर करना है तो आप चैनल के अंदर जाएंगे, सभी वीडियोस मैं बना चुका हूं, ठीक है। तो सक्सीनिक एसिड में क्या होगा, सक्सीनिक एसिड आगे चलकर चेंज होता है फ्यूमेरिक एसिड में। फ्यूमेरिक एसिड अब इस कन्वर्जन में या इस चेंज में कौन हेल्प करता है, कौन सा एंजाइम हेल्प करता है, सक्सीनेज, सक्सीनिक डीहाइड्रोजिनेस एंजाइम इसमें हेल्प करता है। फिर दोबारा से हो गया क्या, डीहाइड्रोजिनेस, that means यहाँ पर फिर दोबारा से हाइड्रोजन निकलने वाला है। तो इस बार जो हाइड्रोजन को एक्सेप्ट करता है वो करता है एफ ए डी, और ये कन्वर्ट हो जाता है F A D H two. और एक पॉइंट और मैं आपको बताना चाहूँगा, हमने देखा एन ए डी एच जो होता है, जब इसका, जब ये इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चैन में एंटर करेगा तो ये तीन ए टी पी के मॉलिक्यूल बनाएगा या ढाई बनाएगा, ये सब बात का मैटर है। लेकिन ये एफ ए डी एच जो होता है ये दो मॉलिक्यूल बनाता है। और अगर आप उस और भी जो कि मॉडर्न तरीके से देखा जाए मॉडर्न बुक्स के अंदर, तो वो कहता है कि वन पॉइंट फाइव ए टी पी बनाता है, ठीक है। उसके बाद अब ये जो फ्यूमेरिक एसिड है, अब ये चेंज हो जाता है मैलिक एसिड में, ठीक है। देखिए यहाँ से यहाँ तक के आपको समझ में आ गया कि ये एंजाइम इसमें पार्टिसिपेट कर रहा है सक्सीनिक डिहाइड्रोजिनेस, और इसमें जो है एफ ए डी जो होता है वो कन्वर्ट हो जाता है F A D H two में, क्योंकि ये हाइड्रोजन को एक्सेप्ट करता है, ठीक है। जो सक्सीनिक एसिड से का जो जब डिहाइड्रोजनेशन हुआ, हाइड्रोजन निकला, तो उसको एक्सेप्ट करता है। अब ये जो फ्यूमेरिक एसिड है ये भी फोर कार्बन कंपाउंड है। ये फोर कार्बन कंपाउंड में इस बार वाटर का मॉलिक्यूल एंटर करता है, ठीक है, और ये फ्यूमरेज एंजाइम की प्रेजेंटेशन में कन्वर्ट हो जाता है मैलिक एसिड में, ठीक। अब ये मैलिक एसिड फाइनली बनाता है ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, जो कि एक फोर कार्बन वाला कंपाउंड होता है। तो मैलिक डिहाइड्रोजिनेज इसमें हेल्प करता है। अब फिर दोबारा से डिहाइड्रोजिनेस हो गया, यानी कि वाटर का मॉलि जो हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल है वो रिमूव होने वाला है, और इसको एक्सेप्ट करता है फिर दोबारा से एन ए डी प्लस, और कन्वर्ट हो जाएगा N A D H H plus में। तो I hope इस दोबारा से फिर दोबारा से साइकिल स्टार्ट हो जाती है। फिर ये ऑक्सैलो एसिटिक एसिड एसिटिक कोएंजाइम के साथ कंडेंस करके फिर दोबारा से इसी तरह से साइकिल चलती रहती है। तो I hope आपको जो मेन मेन पॉइंट हैं वो आपको समझ में आ गए होंगे। आपको क्या क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या इसमें जो मेन मेन पॉइंट है। देखिए, एक तो ये कि एंजाइम्स के सभी नाम आप याद रखेंगे, जितने भी स्टेप्स में एंजाइम्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनका नाम आप याद रखेंगे। दूसरा पॉइंट, कहाँ पर ये जो एन ए डी प्लस है और N A D H plus है, एन ए डी प्लस कहाँ पर एन ए डी एच प्लस में चेंज हो रहा है ये भी आपको देखना है। तो तीन जगह आप मेनली ऑब्जर्व करेंगे। एक तो फर्स्ट इस यहाँ पर जब isocitric acid alpha ketoglutaric acid में चेंज हो जाता है तब N A D A plus NADH प्लस में कन्वर्ट होता है। दूसरा आप देखेंगे यहाँ पर जस्ट उसके आगे जो रिएक्शन होती है यहाँ पर भी NAD प्लस जो होता है NADH प्लस में कन्वर्ट हो जाता है। उसके बाद आप यहाँ पर ऑब्जर्व करेंगे तो तीन ऐसी जगह हैं जहाँ पर तीन मॉलिक्यूल्स बनते हैं NADH प्लस के, ठीक है। और एक ऐसी जगह है जहाँ पर बनते हैं, जहाँ पर कन्वर्ट हो जाता है FAD जो होता है वो FADH2 में कन्वर्ट हो जाता है। तो इस, इस ये जो TCA cycle होती है इसको हम, ये अब तक की जितनी भी सेलुलर पाथवे है सबसे ज़्यादा एनर्जी का प्रोडक्शन करता है, यानी कि ATP के मॉलिक्यूल्स इसकी वजह से सबसे ज़्यादा बनते हैं। सिट्रिक एसिड या Kreb's Cycle इसीलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि एनर्जी का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा इस साइकिल में ही होता है। और जहाँ तक कॉम्पिटेटिव एग्जाम की बात है तो कॉम्पिटेटिव एग्जाम से क्वेश्चंस इसी से पूछे जाते हैं। अगर जैसे नीट का है तो आपको लिए छोटे छोटे जो क्वेश्चंस होते हैं वो पूछे जाएंगे। अगर CSIR NET level पर है तो वहाँ पर आपको बहुत ही ज़्यादा डीपली पढ़ना होता है, ठीक है। इसका रेगुलेशन पढ़ना होता है कि कैसे कौन-कौन से एंजाइम्स है जो कि इसको रेगुलेट करते हैं या इनहिबिट करते हैं या फिर आप कहेंगे स्टिमुलेट करते हैं। तो इसको आप फटाफट नोट कीजिए। अब हम इसका थोड़ा सा जो थियोरेटिकल पोर्शन है वो सब लिख लेंगे, ठीक है। तो इसको आप फटाफट नोट कीजिए।
चल चल वे तू बंदेया उस गलिए जहाँ कोई किसी को न जाने, क्या रहना वहाँ पर सुन बंदेया जहाँ अपने ही ना पहचाने, रह गए हैं जो तुझ में मेरे लम्हे लौटा।
तो चलिए फ्रेंड्स, एग्जामिनेशन पेपर में एक्सप्लेन करने के लिए TCA cycle के सभी स्टेप्स को आप यहाँ से नोट डाउन कर सकते हैं। फर्स्ट स्टेप में हमने क्या देखा था, एसिटाइल को एंजाइम कंबाइन कर रहा था 4 कार्बन कंपाउंड ऑक्सैलो एसीटेट के साथ और फॉर्म कर रहा था 6 कार्बन कंपाउंड सिट्रिक एसिड। तो नोट कीजिए, acetyl coenzyme A combine with 4 carbon compound oxaloacetate and, या फिर ऑक्सैलो एसिटिक एसिड भी हम कह सकते हैं, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड या ऑक्सैलो एसिटेट, क्योंकि कई बार आपने देखा होगा कहीं पर लिखा हुआ सिट्रेट तो हम कहीं पर लिख देते हैं सिट्रिक एसिड। ये क्या होता है, बस H प्लस लूज करने वाली बात है। एसिड है, H प्लस लूज करता है तो वो सिट्रेट की फॉर्म में आ जाता है। तो बिल्कुल भी कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, आप सिट्रेट भी लिख सकते हैं, सिट्रिक एसिड भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो नोट कीजिए, acetyl coenzyme combine with 4 carbon compound oxaloacetate and release the coenzyme group resulting in the 6 carbon molecule called citric acid. Step 2 में क्या होता है, in the step, in the second step citric acid gets converted to isocitric acid. ये एक दूसरे के आइसोमर होते हैं, an isomer of citric acid. तो यहाँ पर ये जो आइसोसिट्रिक एसिड है ये सिट्रिक एसिड का आइसोमर होता है।
This is two step process. ये जो सेकंड स्टेप प्रोसेस है ये दो स्टेप का प्रोसेस है। इसमें क्या होता है, citric acid first loses a water molecule and gain, एक बार लूज करता है एक बार गेन करता है, वन टू फॉर्म्स आइसोसिट्रिक एसिड और बनाता है आइसोसिट्रिक एसिड। स्टेप थर्ड में क्या होता है, the third step involve oxidation of isocitrate या आइसोसिट्रिक एसिड आप लिख सकते हैं। A molecule of carbon dioxide is release leaving leaving behind a five carbon molecule alpha ketoglutarate. N A D plus जो होता है वो get reduce to N A, N A D H, क्योंकि एन ए डी प्लस को क्या मिलता है, प्रोटॉन मिलता है, जिसे वो एक्सेप्ट करके N A D H, H plus भी आप आगे लिख देना एच प्लस, ठीक है, क्योंकि हमने अभी तक जो भी नोटिस किया है वो एन ए डी एच और प्लस एच प्लस लिखा हुआ है। So the entire process is catalyse by the enzyme isocitrate dehydrogenase, ठीक है, ये जरूर लिखना है कि ये पूरी की पूरी जो प्रोसेस है वो किसके द्वारा कैटलाइज हो जाती है, किस एंजाइम के द्वारा, तो वो है आइसोसिट्रेट डीहाइड्रोजिनेज के द्वारा। Step four, here a alpha ketoglutarate is oxidise reduce reducing N A D plus to N A D H H plus and release of C O two. Step four में कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है एंड ये जो पूरा एंटायर प्रोसेस है वो किस एंजाइम की मदद से इसको कैटलाइज किया जाता है, तो उसका एंजाइम का नेम है अल्फा कीटोग्लूट्रेट डीहाइड्रोजिनेज। स्टेप फाइव में क्या होता है, coenzyme A from succinyl coenzyme A is replaced by phosphate group and it is then transferred A ADP to make ATP. जैसा कि हमने देखा एडिनोसिन डाइफॉस्फेट एक फॉस्फेट ग्रुप को एक्सेप्ट करके एटीपी यानी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट बना रहा था। तो succinate a four carbon molecule is produce in this step. Step five में सक्सीनेट बनता है जो कि फोर कार्बन वाला जो मॉलिक्यूल है वो बनता है। स्टेप सिक्स में क्या होता है, succinate is oxidise to form fumarate. Succinate is oxidise to fumarate. Two hydrogen atoms are transferred to F A D to produce F A D H two. इसमें दो हाइड्रोजन जो है प्रोड्यूस होते हैं, उसको एक्सेप्ट करता है एफ ए डी और बनाता है F A D H two. तो ये सिक्स स्टेप हो गए हैं, आप इसको फटाफट नोट डाउन करें। So guys finally Krebs cycle के सिक्स स्टेप को नोट डाउन करने के बाद अब आप नोट डाउन करेंगे स्टेप नंबर सेवन। इसमें बेसिकली होता क्या है, a water molecule is added to fumarate. अब जैसा कि मैंने आपको कहा फ्यूमरेट क्या है, फ्यूमेरिक एसिड का जब आप एच प्लस लूज कर देंगे तो ये फ्यूमेर ये फ्यूमरेट बन जाएगा। तो ये डिपेंड करता है कि आपने स्टार्टिंग में सिट्रेट लिया है या सिट्रिक एसिड लिया है, उसी के अकॉर्डिंग आप फ्यूमरेट लेंगे या फ्यूमेरिक एसिड यहाँ पर रखेंगे, वो स्टार्टिंग से ही डिपेंड करता है। तो अगर आपने स्टार्टिंग में सिट्रिक एसिड लिया है तब आपको यहाँ पर फ्यूमेरिक एसिड रखना पड़ेगा, ठीक है। तो बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना। वाटर का मॉलिक्यूल फ्यूमेरिक एसिड से ऐड होकर के कन्वर्ट हो जाता है मैलिक एसिड में। स्टेप एट में क्या होगा, the oxidation of malic acid regenerate oxaloacetic acid. जब मैलिक एसिड का ऑक्सीडेशन होता है, ऑक्सीडेशन का होना मैंने आपको बताया पिछली वीडियो के अंदर, ज़रूरी नहीं कि ऑक्सीजन का एडिशन हो तभी ऑक्सीडेशन हो रहा है, अगर हाइड्रोजन रिमूव हो रहा है तो भी ऑक्सीडेशन हो रहा है। तो यहाँ पर क्या होगा, the oxidation of malic acid Regenerate oxaloacetic acid. If four another molecule of NAD plus is reduced to NADH H plus in this step. जैसा कि मैंने आपको कहा ऑक्सीडेशन हो रहा है यानी कि हाइड्रोजन रिमूव हो रहा है, तो उस हाइड्रोजन को एक्सेप्ट कौन करेगा? NAD plus accept करता है और बनाता है NADH H plus. तो ये सभी के सभी स्टेप्स कंप्लीट होते हैं। TCA cycle के 8 स्टेप्स आपने देख लिए हैं। अब एंड प्रोडक्ट में क्या होगा, थोड़ा सा एंड प्रोडक्ट में देख लेते हैं क्या क्या बनता है। तो हमने क्या देखा, कार्बन डाइऑक्साइड के मॉलिक्यूल्स बने, ठीक है। जब एक एसिटाइल कोएंजाइम जो हमने स्टार्टिंग में लिया था, एसिटाइल कोएंजाइम ए, अगर आपने उसका एक राउंड लिया है यानी एक मॉलिक्यूल लिया है, तो आपको 3 N A D H H plus मिलेंगे जो कि 9 ए टी पी प्रोड्यूस कर सकते हैं, करेक्ट। फिर दूसरे, अब यहाँ पर एफ ए डी एच टू यानी कि एक F A D H two का मॉलिक्यूल मिलेगा जो कि 2 ए टी पी प्रोड्यूस कर सकता है। और एक फाइनली हमें डायरेक्टली ए टी पी मिल जाता है डायरेक्ट प्रोसेस में, जिसमें हमने देखा था ए डी पी जो है वो कन्वर्ट हो जाता है, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट जो है अपना फॉस्फेट ग्रुप डोनेट करके एडीपी को एटीपी में कन्वर्ट कर देता था। तो डायरेक्टली एक तो हमें एटीपी डायरेक्ट मिल गया, बाकी ये जो दो है ये जब इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में जब एंटर करेंगे तो ये 9 एटीपी प्रोड्यूस करेगा, इसके 3 मॉलिक्यूल, और इसका एक मॉलिक्यूल 2 एटीपी प्रोड्यूस करेगा। तो इस तरह से हमें 12 एटीपी के मॉलिक्यूल्स मिलते हैं 1 TCA cycle में। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। लिंक रिएक्शन में हमने क्या देखा, जब हमने लिंक रिएक्शन देखा, जब पायरुविक एसिड जो है वो कन्वर्ट हो रहा था एसिटाइल कोएंजाइम ए में, तो उसे हम लिंक रिएक्शन कहते हैं। तो उसमें हमने देखा था कि N A D H H plus का एक मॉलिक्यूल बनता है जो कि 3 ए टी पी प्रोड्यूस कर सकता है। अब एक चीज़ आपको और नोट डाउन करना है, क्योंकि टोटल अब यहाँ पर क्या हुआ, 12 ए टी पी प्लस 3 ए टी पी। गाइज अगर आप टोटल एटीपी देखें तो कितना हो जाएगा, 12 एटीपी प्लस 3 एटीपी, टोटल 15 एटीपी यहाँ पर बन जाते हैं। अब यहाँ पर आपको एक, एक चीज़ और यहाँ पर ध्यान देना होगा, ये एक एसिटाइल कोएंजाइम यानी कि एक पायरुविक एसिड से बना है। अगर दो मॉलिक्यूल आपने ले लिए है पायरुविक एसिड या एसिटाइल कोएंजाइम ए के, तब टोटल कितने हो जाएंगे, 15 दूनी 30 एटीपी बन जाएंगे। और Glycolysis के प्रोसेस में हमने क्या देखा, उसमें 8 एटीपी प्रोड्यूस हो रहे थे। तो इस तरह से टोटल कितने एटीपी बन जाते हैं, ग्लूकोज के एक कंप्लीट ऑक्सीडेशन से 38 एटीपी बन जाते हैं। ग्लूकोज के एक मॉलिक्यूल का जब कंप्लीट ऑक्सीडेशन होता है तो 38 एटीपी के मॉलिक्यूल बनते हैं। ये दोस्तों बीएससी और 12th के लिए सही है, लेकिन अभी मॉडर्न में अगर आप जो मॉडर्न रिसर्च कहती है कि जो एनएडीएच है, एनएडीएच एच प्लस है, ये 3 एटीपी नहीं बनाता, इसका एक मॉलिक्यूल 2.5 एटीपी बनाता है। तो अगर आप उसके बेसिस पर भी कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर 2.5 की आप 3 से गुना कर दीजिए, ठीक है, 2.5 की 3 से गुना करेंगे तो 7.5 हो जाएगा। उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि एफ ए डी एच टू का एक मॉलिक्यूल 2 एटीपी नहीं बनाता, एक डेढ़ एटीपी बनाता है।
तो टोटल कितना हो जाएगा, साढ़े सात और डेढ़, नौ और एक एटीपी डायरेक्ट। यानी कि उनका मानना है कि TCA cycle के एक राउंड में दस एटीपी बनते हैं, ठीक है। उन्होंने इस तरह से कहा। यहाँ पर ये जो आप देख रहे हैं तीन एटीपी की जगह ढाई एटीपी हमें लेना पड़ेगा, ठीक है। तो ये मॉडर्न कंसेप्ट है, लेकिन आपको अपने पुराने कंसेप्ट के अकॉर्डिंग ही चलना होगा अगर आप बीएससी के स्टूडेंट हैं तो, या ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं तो, ठीक है। अगर आप नीट की प्रिपरेशन करें तो भी आपको ओल्ड कंसेप्ट के अकॉर्डिंग ही चलना होगा। ये सब जो है जब आप C S I R NET life science का सिलेबस पढ़ेंगे उसके लिए आपके लिए काम आएगा। तो ये था दोस्तों Kreb's Cycle. नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन के बारे में, सिस्टम के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।